Hey everyone, very welcome in socialclasses9to12. आज हम आपके क्लास इलेवेंथ political science का टॉपिक जो है how was the Indian constitution made, ये वाला पूरा टॉपिक आज हम डिस्कस, जो आपके क्लास इलेवेंथ political science का बुक, पहला book constitution how and why का पहला चैप्टर का पार्ट है। सो, इस चैप्टर में जो पहला टॉपिक था constitution हमको क्यों चाहिए, that means why do you need a constitution and the authority of constitution, ये दोनों टॉपिक हमने पहले वीडियोस में डिस्कस किया, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, पहले वो दोनों वीडियो देखो, उसके बाद ये वीडियो देखो। सो, चलिए शुरू करते हैं आज का ये topic how was the Indian constitution made. मतलब Indian constitution जो है, हमारे देश का जो संविधान है, उसको कैसे बनाया गया, वो आज हम पूरा आपके साथ डिस्कशन करेंगे। सो, चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। उसके पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दो, क्योंकि हमें आपका सपोर्ट चाहिए और आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत कीमती है। सो, आपके दोस्तों को शेयर कर दो एंड सब्सक्राइब कर दो। चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है, जिस टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं, वो है how was the constitution made. That means हमारा जो संविधान, जैसे कि हमारा एक संविधान है, हमारा एक constitution है, जो हमारे जिस बुक में constitution मतलब क्या, मैंने आपको जैसे कि पहले बोला, एक लॉ बुक जिसमें सारे देश का नियम कानून सब पूरा लिखा हुआ है कि हमारा देश कैसे चलता है एंड कौन सा रूल्स रेगुलेशन फॉलो करता है सब कुछ। ओके, सो हमारा constitution कैसे बना और हमारे देश का जो सर्वोच्च हाउस है, दैट मीन्स पार्लियामेंट, जहाँ पे हमारे M P, M, M, that means M Ps बैठते हैं, दैट मीन्स हमारे जो राज्यसभा मेंबर्स बैठते हैं, वो है पार्लियामेंट। सो हमारा देश का न्यू पार्लियामेंट, दैट मीन्स 2023 में 28 मई को हमारा जो न्यू पार्लियामेंट बनाया गया वो कुछ ऐसे दिखता है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जो हमारा न्यू पार्लियामेंट जिसका उद्घाटन हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ओके, जो आपको दिख रहा होगा। ओके, सो चलिए आज हम बात करते हैं जो हमारा constitution नाइनटीन फोर्टीज़ के एंड में, दैट मीन्स नाइनटीन फोर्टीज़ के एंड में, 1946 से लेकर 1950 तक जो हमारा constitution बना वो कैसे बना, कितना उसके लिए मेहनत लगा, क्यों बना तो हमने देख लिया, और उसका पावर कितना वो भी हमने देख लिया पहले वीडियोस में। ओके, आज हम देखेंगे वो कैसे बना, कौन सा कौन सा प्रोसीड्यूर था। चलिए, the constitution was made by the constituent assembly which had been elected for divided India. Okay, देखिए हमारे देश में पहले क्या एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाया गया। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मतलब एक ऐसा हाउस, एक ऐसा मेंबर्स का कमेटी जिसके अंदर कुछ लोग थे, जो लोगों को डिसाइड करना था कि constitution में क्या क्या होगा, constitution में कौन सा कौन सा रूल्स होगा, constitution में कैसा कैसा होगा। जो ऐसा एक असेंबली बनाया गया। तब कब बनाया गया था? जब इंडिया डिवाइड नहीं हुआ था। इंडिया कब डिवाइड हुआ था? इंडिया दैट मीन्स आपको जो पता है ना, जो हमारा जो प्रेजेंट इंडिया है उसका पहले और बड़ा था। आपका जो आप प्रेजेंट का जो पाकिस्तान इधर से है वेस्ट से, और इधर से ईस्ट से जो बांग्लादेश, वो भी इंडिया का पार्ट था। सो इंडिया के डिवाइडेड होने के पहले, दैट मीन्स इंडिया डिवाइड हुआ फिफ्टींथ अगस्त, दैट मीन्स फोर्टीन फिफ्टींथ अगस्त को इंडिया जो जब डिवाइड हुआ उसके पहले कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बन गया। दैट मीन्स कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो कमेटी था वो प्रेजेंट डे पाकिस्तान का भी था, हम कहें मतलब प्रेजेंट डे टेरिटोरी कहे तो पाकिस्तान की टेरिटोरी से भी लोग थे, इंडिया की टेरिटोरी से लोग थे, बांग्लादेश की टेरिटोरी से भी मतलब लोग वहाँ पे थे। ओके, सो ये था आपका कॉन्सेप्ट जो आ, कैसे मतलब कौन कौन उसमें मेंबर थे। ओके, उसके बाद देखिए it held its first sitting. So हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जिसमें कॉन्स्टिट्यूएंट बनाने के लिए जो मीटिंग होता है, बहुत सारे लोग एक साथ बैठते हैं, जो मीटिंग हुआ वो कब हुआ? वो हुआ था नाइन्थ दिसंबर 1946 को क्या हुआ आपका मीटिंग हुआ। And the resonant at the constituent assembly for divided. Okay, so जब पहला मीटिंग हुआ तब अनडिवाइडेड था, बट जो फोर्टीन अगस्त 1947 को क्या हुआ constitution, that means हमारा जो ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वो भी डिवाइड हो गया। क्यों डिवाइड हो गया? क्योंकि जो टेरिटोरीज अब समझिए वेस्ट से और ईस्ट से, वेस्ट से जो पाकिस्तान के अंदर अंदर पड़ता था वो टेरिटोरीज के जो लोग थे वो तो पाकिस्तान के constitution में चले जाएंगे, पाकिस्तान के असेंबली में चले जाएंगे, हमारे असेंबली में क्यों आएंगे वो? ओके, सो ऐसा करके कुछ लोग पाकिस्तान में चले गए, कुछ लोग इधर रह गए। ओके, और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो लोग चुने गए थे वो कैसे चुने गए थे? वो जो आपके मतलब डायरेक्ट नहीं चुने गए थे, वो इनडायरेक्ट इलेक्शन की मदद मदद से चुने गए थे। इनडायरेक्ट इलेक्शन मतलब आपके जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली के जो लोग थे उन लोगों ने वोट देके जो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स थे उनको चुना है वो। और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो मेंबर्स थे वो किस बेसिस पे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बेसिस पे चुने गए हैं। ओके, सो ये आपका यहाँ तक था, समझ आया। पहले क्या जो हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना वो कब बना, उसका कब बना, वो 1946 के दिसंबर में बना और उसका फर्स्ट मीटिंग कब हुआ, 9 दिसंबर 1946 को। ओके, और 9 दिसंबर फोर्टीन अगस्त 1947 को जब इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ तब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो पाकिस्तान के मेंबर थे वो पाकिस्तान चले गए, बांग्लादेश के बोला बांग्लादेश चले गए। तो मीन्स तब तो बांग्लादेश और पाकिस्तान एक ही था, बांग्लादेश तो बाद में आया, नाइनटीन सेवेंटीज़ के बाद में बांग्लादेश आया। ओके, बांग्लादेश तुम लोग को पता है बांग्लादेश बाद में आया, पहले अभी का जो बांग्लादेश है और पाकिस्तान दोनों एक ही था, पाकिस्तान ही था। ओके, बांग्लादेश बाद में आया, वो हम पढ़ेंगे बाद में, आपके क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। ओके, सो इतना समझ आ गया। ओके, चलिए देखते हैं आगे। अभी देखिए आपका आपका जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, जो constitution है, वो रफली along with the line suggested by the plans procedure by the committee of the British known as the cabinet mission. आपका जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसमें जो रूल्स रेगुलेशन बनाने थे वो कौन से कौन से मिशन के अंदर आया, वो ब्रिटिशर ने एक मिशन दिया, कैबिनेट मिशन। तो कौन से मिशन के अंतर्गत आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एस्टेब्लिश किया गया था, वह कौन से मिशन के अंतर्गत आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली शुरू हुआ था, वो आप क्या लिखेंगे, कैबिनेट मिशन। तो ब्रिटिशर ने एक मिशन दिया जो था कैबिनेट मिशन, उसके अंडर अपना कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो कामकाज था वो शुरू हुआ। अब देखिए अकॉर्डिंग टू दिस प्लान, इस प्लान के दैट मीन्स कैबिनेट मिशन का जो प्लान था, कैबिनेट मिशन प्लान, इस प्लान के प्लान के अनुयायी, इस प्लान के मुताबिक क्या होता है, देखिए each provinces and princely states और group of states are allotted the seats provincial to their representative population roughly in the ratio of 1 is to 100,000 lakh 10 lakh 10 lakh. That means हर 10 लाख दैट मीन्स हर दस लाख लोग मिलके क्या करेंगे, हर दस लाख लोग मिलके आपका एक रिप्रेजेंटेटिव को सिलेक्ट करेंगे। किसके लिए? आपके कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। ओके, समझिए क्या बोल रहा है। जैसे कि ये समझिए आपका देश है और ये समझिए आपका पॉपुलेशन है, ऐसे करके बहुत सारे पॉपुलेशन है आपके देश के अंदर। सो, आपके देश के विभिन्न पार्ट से, डिफरेंट पार्ट से डिफरेंट क्या जाएंगे, रिप्रेजेंटेटिव जाएंगे। ओके ओके, सो हर दस लाख लोग मिलके क्या करेंगे, एक रिप्रेजेंटेटिव सिलेक्ट करेंगे। क्या हर दस लाख लोग मिलके क्या करेंगे, एक रिप्रेजेंटेटिव सिलेक्ट करेंगे। ओके, इतना समझ आ गया। ओके, उसके बाद देखिए, as a result the provinces there were under the direct British rule were 292। अब देखिए ऐसे बहुत सारे एरिया थे, ऐसे बहुत सारे जगह था, वो क्या मतलब ब्रिटिश इंडिया में, मतलब ब्रिटिश इंडिया मतलब क्या, जो इंडिया पाकिस्तान एक साथ था वो, तब ऐसा बहुत सारे जगह था वो जो डायरेक्ट ब्रिटिश के अंदर था, उसके अंदर 292 सीट्स है। कितना सीट्स है? 292 सीट्स है। और उसके जो that means princely state, that means राजाओं के हाथ अंडर था ब्रिटिश का ही, बट वो राजा रूल करता था। ओके, वो 93 सीट्स थे वहाँ का। ओके, अब देखिए the seats in each province shall be distributed along the three main communities. तीन कम्युनिटी के बेसिस पे कम्युनिटी, अभी कि अभी तो ऐसा कुछ कम्युनिटी नहीं होता, बट तभी कम्युनिटी के बेसिस पे जज किया गया था। एक था क्या, एक था मुस्लिम, दूसरा था सिख, तीसरा था जनरल। जनरल मतलब आप समझिए हिंदूज और अदर्स जो है वो जनरल के अंदर कैटेगरी के अंदर पड़ता है। ओके, सो ये था आपका ये वाला। उसके बाद देखिए, उसके बाद जो था आपका member, members of each community in the provincial legislature assembly elected their own representation by the method of proportional representation with the single transferable vote. मतलब each person give one vote, एक वोट देते थे और सिलेक्ट करते थे, मतलब हर लोग दैट मीन्स वोट दे पाते थे कि आपको किसको चुनना है। जैसे कि आप वोट देते हैं, आप तो वोट नहीं देते होंगे, आपके मम्मी पापा वोट देते हैं, आपके मम्मी पापा जब वोट देते हैं, आप एक लोगों को जो, जो कोई भी आपका रिप्रेजेंटेटिव है आप एक को वोट देते हैं। ओके, आपके मम्मी पापा एक को वोट देते हैं, तो वो लोग ऐसे भी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पे आपके जो उन लोगों को वोट दिया, proportional representative with single transferable vote. Okay, उसके बेसिस पे आपका क्या हुआ, आपके जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे उनके लिए वोट हुआ। Okay, the method of selection in the case of representative of the princely state was to be determined by the constitution. Okay, so ये था आपका ये वाला। उसके बाद देखते हैं क्या हुआ। ये था आपका जो पहले हमने समझा था क्या, how was the constitution made. तो ऐसा कुछ ऐसे ऐसे हुए, ऐसे ऐसे तरीके से आपका जो constitution था, आपका जो संविधान था, वो constitution क्या हुआ, ऐसे ऐसे आपका constitution तैयार हो गया और रेडी हो गया आपके लिए। ओके, उसके बाद देखिए the composition of the constituent assembly. Composition it means constituent assembly में कितना पार्ट में कितना था, कितना लोग था, कैसे था, कैसे हुआ, तो वो पूरा हुआ आपका composition of the constituent assembly. देखिए as a constitution of the partition, जो पार्टीशन हुआ था ना, जो हमारा देश विभाजित हो गया। ओके, देश विभाजित होने से पहले there are the two hundred, that means देश विभाजित होने के बाद there are the two hundred ninety nine members, that means उसके पहले तो total three hundred, three hundred, three hundred eighty member approximately थे, उसके पहले, बट जब देश डिवाइड हो गया उसके बाद 292 मेंबर ही रह गए इंडिया के पास, बाकी वो बाद में दैट मीन्स पाकिस्तान में चले गए। बाकी जो जितने भी थे three hundred, three hundred eighty nine, three hundred eighty nine member थे टोटल। ओके, 389 मेंबर, कितने मेंबर थे? 389 member. Among them only 299 member India के पास रह गए, बाकी पाकिस्तान में चले गए। ओके, उसके बाद देखिए आपका जो है नीला कलर अच्छा होता है ना आपके लिए, बहुत अच्छा होता है। सो, ऐसा होता है आपका जब, और आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स जो हमारा Constitution है उसको बनने में कितना दिन लगा। हमारे Constitution बनने के 2 year 18 months and 11 days लगा। कितना? 2 ईयर 18 मंथ्स 11 डेज लगा हमारे Constitution का तैयार होने में। जो Constitution तैयार हो गया था, एकदम एडप्ट हो गया था, वो हुआ twenty six November, twenty six November 1949 को आपका Constitution बन के तैयार हो गया था। बट वो Constitution कब चालू हुआ? ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 1950, उस दिन को Constitution को साइन किया गया कि Constitution चालू होने के लिए तैयार है। और Constitution चालू कब हुआ? Constitution चालू हुआ twenty six जनवरी 1950, दैट मीन्स उस दिन को constitution came into force. So अब ऐसा क्यों हुआ, आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है, क्योंकि 1930 को जब हमारे पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने पूरा डि-, मतलब डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया अब इंडिपेंडेंस है, इंडिया क्या है, इंडिया अब इंडिपेंडेंस है, बट तब इंडिपेंडेंस नहीं मिला था। तो उस दिन के लिए, उस दिन को मेमोरी को मतलब याद को रखने के लिए, सो इस दिन हमारा Constitution 26 जन 1950 को शुरू किया गया, क्योंकि 26 जन की मेमोरी को हम अच्छे से रख पाए। ओके, इतना समझ आ गया आपको, बस आगे चलते हैं। ओके, सो ये आप देख पा रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो हमारा था वो ड्राफ्टेड हुआ, उसमें बहुत सारे कमेटी थे, जैसे कि ड्राफ्टिंग कमेटी था, ऐसा करके बहुत सारे कमेटी, मेनली 8 कमिटीज़ थे। ओके, सो वो लोगों ने पूरा Constitution ड्राफ्टेड किया, पूरा Constitution में रूल्स रेगुलेशंस वो सारे पूरा किया होता है, यूनिवर्सल सफरेज के बेसिस पे इलेक्शन होगा, ऐसा होगा ऐसा होगा करके पूरा हमारा जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था पूरा उसने ड्राफ्टेड किया। सो हमने यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो हमने लिखा है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आप अच्छे से देख भी सकते हो। ओके, सो ये है आपका पूरा जो topic, okay, the composition of the constituent assembly. Okay, so उसको कितना टाइम लगा, कितना लगा, वो ऐसे सब कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, स्कूल के एग्जाम में आ सकते हैं। और ये जो चैप्टर्स है वो आपके जब फ्यूचर में आप बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे लाइक यूपीएससी, एसएससी, जो ये चैप्टर्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके पढ़ाई के लिए। सो इस वीडियो में इतना ही, तब तक आपको कैसा लगा हमारा वीडियो ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए।